नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारी एक सीरीज है Uttarakhand GK MCQ practice set series, जिसमें हम उत्तराखंड के 20 इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को यहां पर कवर करते हैं। ये हमारी इस सीरीज की सत्तानवे क्लास है। अगर आपने इससे पहले की क्लासेस को नहीं देखा है, आप उनको प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। इस सीरीज की सभी क्लासेस में हमने उत्तराखंड के जो इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज हैं उनको पूरी डिटेल के साथ, कॉन्सेप्ट के साथ कवर किया है, ताकि आपके साथ साथ में प्रैक्टिस भी होती रहे और आपका रिवीजन भी साथ साथ में चलता रहे। तो चलिए दोस्तों, आज की क्लास को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, श्रीदेव सुमन द्वारा गढ़देश सेवा संघ की स्थापना कहां पर करी गई थी? देखिए, जो गढ़देश सेवा संघ है इसके संस्थापक श्रीदेव सुमन थे और इसकी स्थापना इन्होंने 1938 में करी थी और ये इन्होंने दिल्ली में स्थापित किया था। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। और बाद में इसी गढ़देश सेवा संघ का नाम बदलकर इन्होंने हिमालयी सेवा संघ कर दिया था। तो क्वेश्चन आता है, इसका नया नाम क्या था? बाद में इन्होंने अगले ही साल 1939 में इसका नेम परिवर्तन कर दिया, हिमालयी सेवा संघ कर दिया। शुरुआती नाम क्या है? गढ़देश सेवा संघ, और ये बना था दिल्ली में 1938 में। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्न में से किसे गढ़वाल का चाणक्य कहा जाता है? देखिए, गढ़वाल का चाणक्य पुरिया नैथानी को कहा जाता है। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। पंवार वंश से संबंधित हैं, जो आपके प्रदीप शाह थे, उनके शासनकाल में ये रहते थे। प्रदीप शाह जब छोटे थे तो उनकी जो राजमाता थी कनकदेई, वो उनके संरक्षिका के तौर पर शासन कर रही थी। उन्हीं के दौर में ज्यादा एक्टिव थे पुरिया नैथानी। ठीक है, अगर आपसे क्वेश्चन आएगा उत्तराखंड का चाणक्य किसको कहते हैं, तो उत्तराखंड का चाणक्य हर्षदेव जोशी को कहा जाता है। ठीक है, इसे कुमाऊं का चाणक्य भी कहता है। अगर कुमाऊं का पूछे या उत्तराखंड का पूछे, आप हर्षदेव जोशी का नाम बताएंगे, और अगर गढ़वाल का चाणक्य पूछे आप पुरिया नैथानी का नाम बताएंगे। ठीक है, काली कुमाऊं का शेर किसको कहते हैं? कुमाऊं का शेर हर्षदेव औली को कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है, चमोली में किस वर्ष आत्मरक्षा कमेटी का गठन किया गया था? तो आत्मरक्षा कमेटी ये चमोली में बनाई गई थी और इसको बनाया था कृपा राम मिश्र ने। इनका नाम पेपर में पूछा जा सकता है और इसकी स्थापना ये करते हैं 1942 में। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, जैन ग्रंथों के अनुसार किस जैन तीर्थंकर ने हरिद्वार में तप किया था? तो कौन से जैन तीर्थंकर थे? कुल जैन तीर्थंकरों की संख्या कितनी है? इनकी संख्या है 24। कौन से वाले जैन तीर्थंकर थे जिन्होंने हरिद्वार में तपस्या करी? सही आंसर है ऋषभ देव। ऑप्शन डी सही आंसर होगा। जो 24 जैन तीर्थंकर हैं उनमें से जो प्रथम तीर्थंकर थे इनका नाम था ऋषभ देव, और ऋषभ देव को आदिनाथ के नाम से भी जाना जाता है और इन्होंने ही तपस्या करी थी हरिद्वार में, और यही क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। ठीक है, जो हरिद्वार का कुशावृत घाट है वहां पर इन्होंने तपस्या करी थी। नेक्स्ट है, बारह खंडों में उत्तराखंड का इतिहास पुस्तक किसकी रचना है? काफी फेमस रचना है उत्तराखंड का इतिहास। आपसे क्वेश्चन आता है, बताइए कुमाऊं का इतिहास किसने लिखा है? आप कहते हैं बद्रीदत्त पांडे ने लिखा है। आपसे क्वेश्चन आता है गढ़वाल का इतिहास किसने लिखा है? आप कहते हैं हरिकृष्ण रतूड़ी ने लिखा है। अब क्वेश्चन है उत्तराखंड का इतिहास किसने लिखा है? तो उत्तराखंड का इतिहास बारह खंडों में लिखा है शिव प्रसाद डबराल ने। ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा। शिव प्रसाद डबराल की अगर हम बात करें, इनको लेकर बहुत सारे क्वेश्चन आपसे पेपर में पूछे जाते हैं। शिव प्रसाद डबराल का उपनाम आपसे पूछा गया था, इनको किस नाम से जाना जाता है? इनको चारण नाम से जाना जाता है। इसके अलावा इनको उत्तराखंड का एनसाइक्लोपीडिया भी कहा जाता है। किसको? शिव प्रसाद डबराल को। कई सारी इनकी किताबें हैं, जैसे उत्तराखंड यात्रा दर्शन पेपर में आई है, याद करेंगे। गोरा बादल इन्हीं की रचना है, महाराणा संग्राम सिंह इन्हीं की रचना है, उत्तराखंड के अभिलेख एवं मुद्रा इन्हीं की रचना है। अगर हम शिव प्रसाद डबराल के जन्म की बात करें तो इनका जन्म 1912 में हुआ था, पौड़ी के गहली गांव में इनका जन्म हुआ था। एक पेपर में उत्तराखंड के अंदर पूछा गया था, उत्तराखंड के इंसाइक्लोपीडिया कहे जाने वाले शिव प्रसाद डबराल की कर्मस्थली क्या है, यानी इन्होंने ज्यादा काम अपना कहां से रहकर किया। इनकी कर्मस्थली रही है दुगड्डा, इसको भी ध्यान रखना है, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा बुग्याल मक्खन की होली के लिए प्रसिद्ध है? कई बार हमने इस क्वेश्चन को कवर किया है और यह भी पूछा जाता है कि इस बुग्याल को फेमस किसने किया, मक्खन की होली को प्रसिद्ध किसने किया। तो देखिए कौन सा बुग्याल है जहां पर यह होली खेली जाती है, जिसे अठोड़ी उत्सव के नाम से भी जाना जाता है। यह है आपका दयारा बुग्याल। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। दयरा बुग्याल आपके उत्तरकाशी में है। इस बुग्याल को फेमस करने का श्रेय किसको जाता है? इस बुग्याल को फेमस किया था चंद्रप्रभा ऐतवाल ने, ठीक है। ये नाम पेपर में आया है। और चंद्रप्रभा ऐतवाल को किस अन्य नाम से जाना जाता है? इनको माउंटेन गोट के नाम से जाना जाता है, ठीक है। अब बात करते हैं मक्खन की होली को किसने फेमस किया। बुग्याल को तो इन्होंने फेमस किया, चंद्रप्रभा ऐतवाल ने किया, इनका नाम आप बताएंगे, काफी फेमस यहाँ की पर्वतारोही रही हैं। मक्खन की होली को प्रसिद्ध करने का जो श्रेय जाता है वो चंदन सिंह राणा को जाता है। इस चीज को भी नाम आपने याद करना है, ठीक है। नेक्स्ट है, गंगोत्री मंदिर का निर्माण किसने कराया था? ये क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में रिपीट हुआ है, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। गंगोत्री मंदिर का निर्माण जो गोरखा सरदार था अमर सिंह थापा, इसके द्वारा करवाया गया। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। अगर क्वेश्चन होता गंगोत्री मंदिर का पुनरुद्धार किसने करवाया, तब आप कहते राजा माधो सिंह।
इन्होंने 1935 में इस मंदिर का जीर्णोद्धार करवाया था, पुनरुद्धार करवाया था, ठीक है। गंगोत्री यहाँ पर जो मंदिर है, शीतकाल में आपके कपाट बंद हो जाते हैं। शीतकाल में मां गंगा की पूजा कहाँ पर होती है? तो शीतकाल में पूजा होती है मुखवा ग्राम, जो उत्तरकाशी में है, वहां का एक मंदिर है मार्कंडेय मंदिर। तो मुखवा ग्राम के मार्कंडेय मंदिर में गंगोत्री माता की शीतकालीन पूजा होती है, ठीक है। एक और क्वेश्चन हमने लास्ट वीडियो में भी देखा था कि गंगोत्री जो आपका धाम है कौन से नेशनल हाईवे पर आता है? तो, तो गंगोत्री धाम आपके एन एच थर्टी फोर पर आता है, ठीक है। नेक्स्ट है, मसूरी नगर पालिका की स्थापना कब की गई थी? तो मसूरी नगर पालिका काफी जो फेमस आपके ऐसे ऐसे इंस्टीट्यूशंस हैं जो 100-150 साल पुराने हैं, काफी पहले इनकी स्थापना हो चुकी है, उनके वर्ष आपसे डायरेक्ट पूछे जाते हैं, ठीक है। मसूरी नगर पालिका की बात करें, राज्य की सबसे पुरानी नगर पालिका परिषद इसको माना जाता है और इसकी स्थापना 1842 में होती है। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। मसूरी नगर पालिका ने इको टैक्स वसूलना शुरू किया था और यह पहली नगर पालिका बनी थी राज्य की। क्वेश्चन आता है, मसूरी नगर पालिका ने इको टैक्स कब से वसूलना शुरू किया? तो डेट सहित याद करेंगे, 21 सितंबर 2009 से इन्होंने इको टैक्स यानी पर्यावरण टैक्स को लेना शुरू किया, ठीक है। मसूरी से ही रिलेटेड एक अलग क्वेश्चन है आपका, मसूरी गोलीकांड कब हुआ था? बहुत बार एग्जाम में आया है, 2 सितंबर 1994 को मसूरी गोलीकांड हुआ था, ठीक है। और यहां पर कौन-कौन शहीद हुए थे? तो यहां पर आपके बेलमती चौहान, हंसा धनाई, इनके साथ साथ जो पुलिस के उस समय उपअधीक्षक थे उमाकांत त्रिपाठी, वे सब यहां पर शहीद हो गए थे, ठीक है। नेक्स्ट है, कुर्मांचल केसरी बद्रीदत्त पांडे का जन्म कब हुआ था? तो बद्रीदत्त पांडे को कुर्मांचल केसरी यानी कुमाऊं केसरी के नाम से जाना जाता है। ये क्वेश्चन भी पेपर में आया है। बद्रीदत्त पांडे का जन्म 15 फरवरी 1882 में हुआ था। डेट सहित आपने इनके जन्मदिन को यहां पर याद करना है, 15 फरवरी 1882। और इनका जन्म कहां हुआ था? इनका जन्म हरिद्वार के कनखल में हुआ था, ठीक है। बाद में ये कहां चले जाते हैं? अल्मोड़ा। और सारा काम अपने जीवन में जो करते हैं मैक्सिमम वो अल्मोड़ा से ही ये करेंगे। लेकिन जन्म कहां हुआ है? कनखल में हुआ है, 15 फरवरी 1882 को, ठीक है। क्वेश्चन आता है, बद्रीदत्त पांडे अल्मोड़ा अखबार के संपादक कब बने? बद्रीदत्त पांडे संपादक बने थे अल्मोड़ा अखबार के 1913 में, ठीक है। 1918 में अल्मोड़ा अखबार को बंद करा दिया गया अंग्रेजों के द्वारा और इन्होंने 1918 से ही एक नया पत्र निकाला जिसका नाम था शक्ति। तो शक्ति पत्र किसने निकाला था? बद्रीदत्त पांडे ने निकाला था, ठीक है। बद्रीदत्त पांडे के राजनीतिक गुरु कौन माने जाते हैं? तो इनके राजनीतिक गुरु थे बाल गंगाधर तिलक। इनके नाम भी आप ध्यान रखेंगे। एक पेपर में उत्तराखंड में आपसे पूछा गया था बद्रीदत्त पांडे 1955 में कहां से सांसद बने थे? तो ये सांसद बने थे आपके अल्मोड़ा से। अगली बार हो सकता है पूछ ले अल्मोड़ा से किस वर्ष सांसद बने, 1955 में यहां से ये सांसद बने थे, ठीक है। नेक्स्ट है, गुरुकुल महाविद्यालय ज्वालापुर की स्थापना कब हुई थी? जैसा मैंने कहा, ऐसी स्थापनाएं, ऐसे इंस्टीट्यूशन जो 100 साल से भी ज्यादा पुराने हैं, उनके वर्ष डायरेक्ट आते हैं। गुरुकुल महाविद्यालय ज्वालापुर की बात करें, इसे 1907 में स्थापित किया गया था। ठीक है, गुरुकुल कांगड़ी वाला नहीं पूछा है। गुरुकुल कांगड़ी आप जानते हैं हरिद्वार में 1902 में स्थापित हुआ था। यह है गुरुकुल महाविद्यालय ज्वालापुर 1907 में बना, स्वामी दर्शनानंद के द्वारा इसे स्थापित किया गया। ज्वालापुर को लेकर एक क्वेश्चन आपका बन सकता है, ज्वालापुर का पुराना नाम क्या था? तो ज्वालापुर का पुराना नाम भोगपुर था, इस चीज को ध्यान रखेंगे। ठीक है, नेक्स्ट है, हरिद्वार पर आधारित पुस्तक न्यूज इन इंडिया के लेखक कौन है? तो किताब है न्यूज इन इंडिया और इस किताब को किसने लिखा है? इस किताब को जॉब फ्रांसिस ने लिखा है और ये किताब पेपर में पूछी गई किताब है। ठीक है, चंद्रबदनी मंदिर किस पर्वत पर स्थित है? काफी फेमस मंदिर है चंद्रबदनी मंदिर, आपके टिहरी गढ़वाल में है और यह चंद्रकूट पर्वत पर स्थित है। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, एक क्वेश्चन आता है, चंद्रबदनी मंदिर में पशु बलि किसने खत्म करवाई थी? तो पशु बलि पर प्रतिबंध लगवाया था स्वामी मनमंथन ने, इनका नाम भी आपने ध्यान रखना है। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा ताल सदैव बर्फ से ढका रहता है? तो कौन सा ताल है जो हमेशा बर्फ से ढका रहता है? सही आंसर है यमताल। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। यमताल आपके टिहरी गढ़वाल में है और यह हमेशा बर्फ से ढका हुआ रहता है। अगर हम मंसूर ताल की बात करें तो ये भी आपके टिहरी में है, खतलिंग ग्लेशियर के सामने ये ताल आपका स्थित है। और एक क्वेश्चन आया था पेपर में, किस ताल के निकट राजहंस देखने को मिलते हैं? मंसूर ताल। शत्रु ताल की बात करें, ये भी आपके टिहरी गढ़वाल में स्थित है, इसकी लोकेशन पूछी जा सकती है। और अगर हम महासर ताल की बात करें, ये भी आपके टिहरी गढ़वाल में है और इसे भाई बहन का ताल कहा जाता है। क्वेश्चन आया था पेपर में, इनमें से किस ताल को भाई बहन का ताल कहते हैं? महासर ताल को कहते हैं, ये भी आपके टिहरी में है। ठीक है, नेक्स्ट है, श्रीदेव सुमन को गढ़वाल का अभिमन्यु किसने कहा था? तो पहला क्वेश्चन तो यही हो गया, गढ़वाल का अभिमन्यु किसे कहा जाता है? श्रीदेव सुमन को कहा जाता है और इनको ये नाम भक्त दर्शन के द्वारा दिया गया। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। किसने कहा? बहुत बार आता है, भक्त दर्शन ने कहा। अगर हम श्रीदेव सुमन की बात करें जिनको गढ़वाल का अभिमन्यु कहा भक्त दर्शन ने, श्रीदेव सुमन का जन्म 25 मई 1916 में इनका जन्म हुआ था। कौन से गांव में इनका जन्म हुआ था? जनपद तो आप जानते हैं, टिहरी में इनका जन्म हुआ, टिहरी के जौल गांव में इनका जन्म हुआ था। ठीक है, इनके बचपन का नाम श्री दत्त बड़ोनी था और इनकी पत्नी का नाम पेपर में आ चुका है, विनय लक्ष्मी था। ठीक है, क्वेश्चन आया था श्रीदेव सुमन की पत्नी का नाम क्या था? विनय लक्ष्मी। जो इनकी पत्नी थी वो देवप्रयाग से दो बार, एक बार 1957 में और दूसरी बार 1962 में दो बार विधायक यहां से चुनी गई थी। ठीक है, श्रीदेव सुमन ने अपना जो ऐतिहासिक अनशन शुरू किया था, जिसके बाद ये शहीद हो गए थे, कब शुरू किया था? इन्होंने अनशन शुरू किया था 3 मई 1944 को। चौरासी दिन तक इनका ये अनशन चला और चौरासी दिन के अनशन के बाद 25 जुलाई 1944 को ये शहीद हो जाते हैं। क्वेश्चन आता है कितने दिनों का अनशन था? चौरासी दिनों का, ठीक है। क्योंकि 25 जुलाई 1944 को ये शहीद हुए, 25 जुलाई की तारीख को सुमन स्मृति दिवस के रूप में मनाया जाता है, ठीक है। क्वेश्चन आता है पहली बार सुमन स्मृति दिवस कब मनाया गया? शहीद 1944 में हुए, लेकिन पहला सुमन स्मृति दिवस 1946 में मनाया गया था, ठीक है। इनका एक फेमस स्टेटमेंट भी है जो पेपर में भी आता है कि तुम मुझे तोड़ सकते हो, मोड़ नहीं सकते। किसने कहा था? श्रीदेव सुमन ने कहा था, ठीक है। नेक्स्ट है, टिहरी में गढ़वाल बाल सभा की स्थापना कब करी गई थी? तो देखिए बाल सभा की स्थापना होती है टिहरी के अंदर 1935 में और इसकी स्थापना करते हैं स्वामी सत्यनारायण रतूड़ी। इनका नाम ध्यान रखेंगे। तो टिहरी में बाल सभा की स्थापना कौन करते हैं? स्वामी सत्यनारायण रतूड़ी। कब करते हैं? 1935 में करते हैं। नेक्स्ट है, लीलाधर जगूड़ी को किस वर्ष व्यास सम्मान से सम्मानित किया गया था? तो लीलाधर जगूड़ी, इनकी भी रचनाएं, इनको मिले पुरस्कार पेपर में आते रहते हैं। इनका संबंध किस जनपद से है पहले तो आपको वो पता होना चाहिए। जो लीलाधर जगूड़ी है ये आपके टिहरी गढ़वाल से संबंधित हैं। इनका जन्म 1944 में हुआ था। टिहरी के धंगल गांव में इनका जन्म हुआ था। इनको जो व्यास सम्मान दिया गया वो 2018 में दिया गया था। ऑप्शन डी सही आंसर होगा। इनकी एक रचना आई थी जितने लोग उतने प्रेम, तो इस रचना के लिए इनको 2018 में व्यास सम्मान से सम्मानित किया गया। इनकी एक और रचना आई थी जिसका नाम था अनुभव के आकाश में चांद। अनुभव के आकाश में चांद के लिए इनको 1997 में साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था। तो दोनों अवार्ड आपने याद करने हैं और कौन किस रचना के लिए दिया गया था, क्योंकि काफी फेमस राइटर हैं उत्तराखंड के। कहाँ के हैं? टिहरी गढ़वाल। इनकी कुछ इंपॉर्टेंट रचनाएं हैं, उनको भी नोट कर लीजिए। हो सकता है पूछ ले कि इनमें से कौन सी रचना लीलाधर जगूड़ी की है। महाकाव्य के बिना बची हुई पृथ्वी, घबराए हुए शब्द, रात अब भी मौजूद है, भय भी शक्ति देता है इस यात्रा में, ये सारी रचनाएं किसकी हैं? लीलाधर जगूड़ी की हैं। दो पुरस्कार, दोनों रचनाएं वो आपको मेन याद होनी चाहिए। नेक्स्ट है, दुगड्डा किन नदियों के संगम पर स्थित है? ये भी एक कई बार पेपर में पूछा गया क्वेश्चन है। दुगड्डा ब्रिटिश काल में काफी फेमस यहां पर राजनीतिक केंद्र था। चंद्रशेखर आजाद, जवाहरलाल नेहरू सभी लोग दुगड्डा में आए थे। क्वेश्चन आया है दुगड्डा कौन कौन सी नदियों के संगम पर है, तो दुगड्डा आपके लंगूरगाड़ और सिलगाड़ नदियों के संगम पर स्थित है। यही दोनों नदियां आगे जाकर बनती हैं खो नदी, इस चीज को भी ध्यान रखना, ठीक है।
दुगड्डा की अगर हम बात करें, नदियां तो आपको पता चल गई, लंगूर और सिलगाड़। क्वेश्चन आया था दुगड्डा को किसके द्वारा बसाया गया था? दुगड्डा को बसाने का जो श्रेय जाता है वो पंडित धनीराम मिश्र को जाता है। इन्होंने दुगड्डा को बसाया था। दुगड्डा का प्राचीन नाम क्या है? दुगड्डा का प्राचीन नाम नाथोपुर था। इस चीज को भी ध्यान रखना, ठीक है। नेक्स्ट है, गढ़वाल विश्वविद्यालय को केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा कब दिया गया था? इसकी डेट सहित पेपर में पूछी गई थी। गढ़वाल विश्वविद्यालय को केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा 2009 में दिया गया था। और अगर हम डेट की बात करें, 15 जनवरी 2009 को इसे सेंट्रल यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया गया। यह राज्य की एकमात्र केंद्रीय विश्वविद्यालय है। अगर हम गढ़वाल विश्वविद्यालय की स्थापना की बात करें, ये तो दर्जे की बात है। स्थापना आप जानते हैं गढ़वाल यूनिवर्सिटी हो या कुमाऊं यूनिवर्सिटी, दोनों की स्थापना एक साथ होती है 1973 में। 1973 में इसकी स्थापना होती है गढ़वाल यूनिवर्सिटी की और 1989 में गढ़वाल यूनिवर्सिटी के साथ एचएनबी का नाम जोड़ दिया जाता है, हेमवती नंदन बहुगुणा गढ़वाल विश्वविद्यालय इसका नाम हो जाता है। और उसके फिर 20 साल के बाद 2009 में इसे केंद्रीय विश्वविद्यालय का नाम मिल जाता है, तो इसका नाम हो जाता है हेमवती नंदन बहुगुणा गढ़वाल केंद्रीय विश्वविद्यालय, ठीक है। ये कुछ इंपॉर्टेंट वर्ष हैं, डेट्स हैं जो आपको याद करने हैं। नेक्स्ट है, राज्य में सर्वाधिक बंजर भूमि किस जनपद में है? तो राज्य का सबसे ज्यादा बंजर भूमि वाला जो आपका जिला है वो टिहरी गढ़वाल है। ऑप्शन डी सही आंसर होगा। सबसे ज्यादा जो हमें झाड़ियां भी देखने को मिलती हैं वो टिहरी में ही देखने को मिलती हैं। तो झाड़ियों का भी ज्यादा विस्तार कहाँ है? टिहरी गढ़वाल में। नेक्स्ट है, निम्न में से किसे भारतीय ज्योतिष अनुसंधान संस्थान के द्वारा अभिनव वराहमिहिर की उपाधि दी गई थी? देखिए, अभिनव वराहमिहिर की उपाधि जो है ये मुकुंद राम बर्थवाल को दी गई थी भारतीय ज्योतिष अनुसंधान संस्थान के द्वारा। मुकुंद राम बर्थवाल की बात करें, इनका संबंध पौड़ी गढ़वाल से है। पौड़ी गढ़वाल में ही इनका जन्म हुआ। जन्म वर्ष इनके दो आपको देखने को मिलते हैं, अठारह सौ सत्तानवे और अठारह सौ सत्तासी। दोनों आपको अलग-अलग स्रोतों में मिलते हैं। पहला रेफरेंस आपने अठारह सौ सत्तासी को देना है। मुकुंदराम बर्थवाल ने एक लाख से ज्यादा श्लोकों की रचना करी है और इसीलिए इनको भारतीय ज्योतिष अनुसंधान संस्थान के द्वारा अभिनव वराहमिहिर की उपाधि दी गई। एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इनके साथ जुड़ा हुआ है, पेपर में आता है, आपसे महत्वपूर्ण व्यक्तियों के उपनाम पूछे जाते हैं। इनका एक काफी फेमस उपनाम है जो है आपका देवज्ञ। क्वेश्चन आता है देवज्ञ नाम से किसे जाना जाता है? मुकुंदराम बर्थवाल को। और इनकी उपाधि क्या है? अभिनव वराहमिहिर। इसको भी आपने ध्यान रखना है। कई बार क्वेश्चन ऐसा भी बन जाता है कि बताइए इनमें से किस व्यक्ति ने एक लाख से ज्यादा श्लोकों की रचना करी है, तो भी आप इन्हीं का नाम लेंगे, ठीक है।
तो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने उत्तराखंड के 20 इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को यहाँ पर कवर किया और इनको डिटेल में कवर करने का प्रयास किया। उम्मीद करता हूं आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। साथ ही कई सारे फ्रेंड्स कृषि की वीडियो को लेकर कह रहे थे, तो हमारी ज्योग्राफी की क्लासेस ऑलरेडी चल रही हैं। अगला जो हमारा टॉपिक होगा इंडियन ज्योग्राफी में, वो भारत की कृषि और उसी से रिलेटेड जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट हैं, उनके ऊपर होगा। आज आपकी ज्योग्राफी की क्लास आनी थी लेकिन कुछ कारण की वजह से आ नहीं पाई। अगले हफ्ते आपकी ज्योग्राफी का डिटेल क्लास आएगा जिसमें हम कृषि से संबंधित, क्रांतियों से संबंधित जो विभिन्न आपकी हुई हैं ए टू जेड सभी कॉन्सेप्टों को कवर कर जाएंगे। Thank you friends.